Hello and welcome. ECONOMICS series को कंटिन्यू करते हुए आज हम उठाएंगे नेक्स्ट टॉपिक जिसका नाम है FISCAL POLICY। दो से तीन लेक्चर्स में हम FISCAL POLICY को खत्म करेंगे और उसके बाद हम आपको पढ़ाएंगे टॉप मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। बहुत आसान टॉपिक है, बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है, एक भी बात ऐसी नहीं है जो आपको समझ में नहीं आने वाली। बहुत ही सिंपल सा टॉपिक है। इस लेक्चर में बहुत कुछ आपको पता चलेगा कि गवर्नमेंट क्यों लोगों से ज्यादा पैसा लेता है, गवर्नमेंट का टारगेट एम क्या होता है, गवर्नमेंट क्यों टैक्सेस लेता है ज्यादा, गवर्नमेंट क्यों फाइन लेता है ज्यादा, फीस लेता है ज्यादा, मकसद क्या होता है, गवर्नमेंट क्यों वेलफेयर स्कीम्स देता है ज्यादा, गवर्नमेंट क्यों पैसे देता है ज्यादा, ग्रांट्स देता है ज्यादा, गवर्नमेंट क्यों सैलरीज देता है ज्यादा, पेंशन देता है ज्यादा, सब्सिडीज देता है ज्यादा, गवर्नमेंट का मकसद क्या होता है। बहुत सारी चीजें आपको पता चलने वाला है इस लेक्चर में। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं हम FISCAL POLICY को। FISCAL POLICY को मैं स्टार्ट करूंगा सबसे पहले डेफिनेशन से ही, फिर हम आएंगे यहां पे FISCAL POLICY के अलग-अलग नाम हैं, लेकिन पहले मैं चाहता हूं कि आपको ये लाइन समझ में आए, एक बार ये दिमाग में फिट हो जाए, बाकी बातें आसान लगेंगी आपको। सबसे पहले FISCAL POLICY RBI की नहीं, गवर्नमेंट की इकोनॉमिक पॉलिसी है। गवर्नमेंट की एक इकोनॉमिक पॉलिसी है ये FISCAL POLICY, जिसमें गवर्नमेंट अपने ही बजट में, अपने ही बजट में चेंजेस लाता है ताकि कंट्री में स्टेबिलिटी हो और ग्रोथ हो। बजट में चेंज लाता है, अपने ही बजट में चेंज लाता है गवर्नमेंट, मतलब कि बजट के अंदर दो चीजें होती हैं, रिसेप्ट्स और एक्सपेंडिचर। इन्हीं दो में गवर्नमेंट चेंज लाता है, इन्हीं दो को इंक्रीज डिक्रीज गवर्नमेंट करता है ताकि कंट्री में इकोनॉमिक स्टेबिलिटी और इकोनॉमिक ग्रोथ हो। यही मकसद है FISCAL POLICY का, ठीक है। और यह भी आपको समझना पड़ेगा कि रिसेप्ट बजट में होता है पैसे जो आएंगे गवर्नमेंट के पास, आएंगे आएंगे, उनको बोलते हैं रिसेप्ट्स। पैसे जो जाएंगे गवर्नमेंट से उनको बोलते हैं एक्सपेंडिचर, ठीक है। अब ये आइडिया आपको आया ना, अब हम डेफिनेशन फिर से देखेंगे, लेकिन स्टार्ट करेंगे हम ऊपर से टॉपिक। FISCAL POLICY के और भी कुछ नाम है, जैसे कि बजटरी पॉलिसी। क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट अपने ही बजट में चेंज लाता है। FISCAL POLICY का और एक नाम है रिसेप्ट एंड एक्सपेंडिचर पॉलिसी। क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट असल में रिसेप्ट और एक्सपेंडिचर में ही चेंज लाता है बजट के अंदर, बजट के अंदर, बजट के अंदर।
इसका और एक नाम है टैक्स एंड एक्सपेंडिचर पॉलिसी। क्यों? क्योंकि जो ये रिसेप्ट है, पैसे जो आते हैं गवर्नमेंट के पास रिसेप्ट्स, उसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है टैक्स। टैक्स से ज्यादा पैसे आते हैं गवर्नमेंट के पास, इसीलिए टैक्स एंड एक्सपेंडिचर पॉलिसी भी आपको कभी-कभी देखने को मिलेगा। FISCAL POLICY का और एक नाम, और भी एक नाम मिलेगा आपको FISCAL POLICY का, tax and spending policy. Spending policy expenditure के बदले। ये अलग-अलग नाम है FISCAL POLICY के। आपको समझ में आया कि क्यों ये नाम होंगे, और यही हमें आगे देखना है, पढ़ना है, टेंशन मत लीजिए आप। ये जो FISCAL POLICY है ना, ये गवर्नमेंट की पॉलिसी होती है, RBI central bank of India की नहीं होती। अगर आपके ऑप्शन में गवर्नमेंट नहीं होगा तो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस आपके ऑब्जेक्टिव ऑप्शन में होगा, याद रखना। FISCAL POLICY किसकी पॉलिसी है? गवर्नमेंट की, या आप बोल सकते हो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस की पॉलिसी है, क्योंकि मिनिस्टर्स ही बनाते हैं ना गवर्नमेंट। ओके, ये जो FISCAL POLICY है इसको बोला जाता है सिस्टर पॉलिसी। ये बहन है, किसकी बहन है? मॉनेटरी पॉलिसी की। FISCAL POLICY है सिस्टर पॉलिसी किसकी? मॉनेटरी पॉलिसी की। ओके, मॉनेटरी पॉलिसी और FISCAL POLICY जो है ये एक हिसाब से सेम है, इसीलिए FISCAL POLICY को बोला जाता है सिस्टर। क्यों? क्योंकि दोनों के मकसद सेम है, रास्ते तो अलग है ना, लेकिन मकसद दोनों के यही है। रास्ते अलग है, मकसद सेम है, ये हम देखेंगे, टेंशन मत लीजिए, आगे हमें यही पढ़ना है। अच्छा, तो आपको यह भी जानना है कि ये, ये देखो, देखो एक बात याद रखना, FISCAL POLICY गवर्नमेंट की पॉलिसी होती है, मॉनेटरी पॉलिसी आरबीआई की पॉलिसी होती है, ठीक है ना, सेंट्रल बैंक की पॉलिसी होती है। FISCAL POLICY जो गवर्नमेंट चलाता है उसमें मेन मकसद होता है इकोनॉमिक ग्रोथ। आरबीआई की जो मॉनेटरी पॉलिसी होती है उसमें मेन मकसद होता है इकोनॉमिक स्टेबिलिटी। लेकिन हाँ, main, main objective, main objective FISCAL POLICY में दोनों के दोनों ऑब्जेक्टिव्स है, और भी कुछ ऑब्जेक्टिव्स है, वह आगे हम देखेंगे ऑब्जेक्टिव्स ऑफ FISCAL POLICY क्या क्या है। फिलहाल आप इतना दिमाग में रखो, FISCAL POLICY और मॉनेटरी पॉलिसी में जो डिफरेंस है वो हमें लेक्चर में एंड पे सर समझाएगा, टेंशन मत लीजिए आप। ओके, आगे चलिए सर, आगे चलिए। ये जो FISCAL POLICY है ना, ये फिस्क वर्ड क्या होता है? F I S C, fisc. Fisc का मतलब होता है public treasury, government treasury, government funds, government का पैसा, सरकारी पैसा। सरकारी पैसा, गवर्नमेंट का पैसा, गवर्नमेंट फंड्स, ये कहां पे होता है? ये गवर्नमेंट के अकाउंट्स में जमा होता है। देखो, सरकारी पैसा, गवर्नमेंट का पैसा कहां पे जमा होता है? गवर्नमेंट के अकाउंट्स में जमा होता है।
जैसे कि पैसा जब आता है बजट में और पैसा जब जाता है बजट से, लेकिन बजट तो ठीक है, दे बताएगा आपको कि पैसा कितना आएगा गवर्नमेंट के पास, कहां कहां से आएगा गवर्नमेंट के पास, कितना जाएगा गवर्नमेंट से, कहां कहां से गवर्नमेंट से जाएगा पैसा, बजट तो बताएगा। लेकिन पैसे कहां होते हैं, कौन से फंड से होते हैं? गवर्नमेंट के अकाउंट्स में होते हैं। और वो अकाउंट्स कौन-कौन से हैं? Consolidated fund of India, article 266 clause 1 बात करता है उसके बारे में। Public accounts of India, article 266 clause 2। Contingency fund of India, contingency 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 fund of India, article 267 उसके बारे में बात करता है। इन फंड्स के बारे में भी हमें आगे अच्छी तरह डिटेल में पढ़ना है। यहां पे अगर हम ये सारी चीजें देखेंगे ना तो आप डेफिनेशन से दूर हो जाओगे, आप FISCAL POLICY के मेन ऑब्जेक्टिव, मेन मकसद से दूर हो जाओगे। इसलिए आप, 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 आप वेट कीजिए, आगे हमें टेंशन मत लीजिए, आगे हमें पढ़ना है। ओके सर, सर, सर आप मुझे ये बताइए कि ये जो फंड्स है इनमें और FISCAL POLICY में आपस में कनेक्शन क्या? देखो FISCAL POLICY बोलता है बजट में चेंजेस लाना, रिसिप्ट्स और एक्सपेंडिचर को कम ज्यादा करना, इंक्रीज डिक्रीज करना, ठीक है ना। जब रिसिप्ट्स और एक्सपेंडिचर इंक्रीज डिक्रीज होंगे तो फंड से ही तो पैसे जाते हैं एक्सपेंडिचर, फंड्स में ही तो पैसे आते हैं रिसिप्ट, तो इन पे इफेक्ट पड़ेगा ना, इसीलिए आपस में कनेक्शन। अब याद रखना फिस्क वर्ड से निकला है, फिस्क का मतलब गवर्नमेंट का ट्रेजरी, गवर्नमेंट का फंड्स, और कौन-कौन से अकाउंट्स में गवर्नमेंट के फंड्स होते हैं, ये, ये हमें आगे पढ़ने हैं। अब हम देखेंगे डेफिनेशन ऑफ FISCAL POLICY, लेकिन, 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 लेकिन एक बात तो रह गई, ये जो FISCAL POLICY है इसका आइडिया, इसका कंसेप्ट किसने दिया? जॉन मेनार्ड कीन्स ने। जॉन मेनार्ड कीन्स वही बंदा है जो मैंने लेक्चर नंबर 1 में आपको बताया, जो कि है father of macro ECONOMICS, macro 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 ECONOMICS का फादर जॉन मेनार्ड कीन्स, क्योंकि इसी ने कंसेप्ट दिया था भाई गवर्नमेंट को इंटरवीन करना चाहिए ताकि कंट्री में स्टेबिलिटी हो और ग्रोथ हो, गवर्नमेंट को यह सब करना चाहिए। जॉन मेनार्ड कीन्स ने ये ग्रेट इकोनॉमिक डिप्रेशन के बाद बोला था, ठीक है। अच्छा, अब हम देखेंगे पहले डेफिनेशन, फिर हम सारी चीजें देखेंगे जो मैंने आपको ऊपर बताई ना, ऊपर ऊपर से चीजें, वो सारी चीजें डिटेल में हम आगे देखेंगे, लेकिन पहले डेफिनेशन तो दिमाग में फिट हो जाए। ओके, बताया मैंने आपको एक बार कि गवर्नमेंट की ये पॉलिसी होती है जिसमें गवर्नमेंट अपने बजट के रिसिप्ट और एक्सपेंडिचर में चेंजेस लाता है, इंक्रीज डिक्रीज करता है, इंक्रीज डिक्रीज करता है, चेंजेस लाता है ताकि कंट्री में स्टेबिलिटी हो और ग्रोथ हो। ठीक है सर, अब ये स्टेबिलिटी क्या होता है, ग्रोथ हो क्या होता है, खर्चा होना और रिसिप्ट होना क्या होता है, डेफिसिट किस तरह से होता है गवर्नमेंट के बजट को, सरप्लस किस तरह से होता है गवर्नमेंट के बजट को, और सर ये बजट क्या है, बजट तो हमें अलग से पढ़ना है, डिटेल में पढ़ेंगे बजट को, लेकिन सर एक लाइन में तो बताइए ना ये बजट क्या होता है। देखो एक लाइन में बताता हूं मैं आपको। गवर्नमेंट का बजट जो है ना, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है गवर्नमेंट का बजट होता है advance annual financial statement, receipts और एक्सपेंडिचर का record, annual financial record, receipts और एक्सपेंडिचर का। एडवांस में अगर आप बताते हो, बजट क्या होता है गवर्नमेंट का? गवर्नमेंट क्या करता है? एडवांस में बताता है। एडवांस में मतलब साल से पहले ही बताता है आने वाले साल में कितना खर्चा होगा, एक्सपेंडिचर, और आने वाले साल में कितना हम लेंगे लोगों से या बाकी चीजों से, कितना हम लेंगे पैसा, रिसेप्ट्स। बजट यही होता है, ये डॉक्यूमेंट होता है जिसपे गवर्नमेंट बताता है हमें कितना खर्चा होगा आने वाले साल में और आने वाले साल में हम कितना पैसा लेंगे, ठीक है, कहां कहां से लेंगे, कितना लेंगे, सारा कुछ बजट में होता है। अब सर आपने एक वर्ड बोला, ये एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट होता है, मैंने बोला ना, इसलिए याद रखना बजट का वर्ड कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं पे मेंशन नहीं है। बजट के बदले एक वर्ड कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन है जिसका नाम है annual financial statement. Annual financial statement article 112 में मेंशन है, लेकिन एक बात मैं भूल गया बताना, याद रखना, आर्टिकल 202 में भी है बजट के बारे में, एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट के बारे में, वो आप लिखना अपने नोट्स में। आर्टिकल 112 बोलता है सेंटर का एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट, आर्टिकल 202 बोलता है स्टेट का, स्टेट का, स्टेट का एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट, ठीक है, वो आप लिख लेना आर्टिकल 202। ओके, अच्छा, ये तो हमें सर समझ में आ गया। अब आप आगे समझाइए ये इकोनॉमिक स्टेबिलिटी ग्रोथ क्या होता है। देखो कंट्री में मकसद क्या है FISCAL POLICY गवर्नमेंट का? स्टेबिलिटी लाना, स्टेबिलिटी और ग्रोथ लाना। और भी कुछ ऑब्जेक्टिव्स है वो हम आगे अलग से देखेंगे, लेकिन ये दो मेन है। इन दोनों में भी FISCAL POLICY ज्यादा टारगेट इस पे करता है। ओके, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी होता है प्राइसेस को स्टेबल रखना, जनरल प्राइस लेवल को रखना, प्राइसेस को स्टेबल रखना, ना ही ज्यादा इन्फ्लेशन होना चाहिए, ना ही ज्यादा डिफ्लेशन होना चाहिए। प्राइसेस को स्टेबल रखना, उन्हीं ideal price level, zero price level. ये इन्फ्लेशन के टॉपिक में मैंने आपको बहुत अच्छी तरह समझाया है, डिटेल में समझाया है, बहुत डिटेल में। आपको नहीं पता कितने बुक्स का मटेरियल मैं आपको समझाता हूं, आपको नहीं पता कि कितने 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 सोर्सेज से मैं आपको पढ़ाता हूं, ठीक है। तो वो लेक्चर देख लीजिए, इन्फ्लेशन का लेक्चर एंड तक देख लीजिए, आपके लिए वो हर एक बात इंपॉर्टेंट है, कहीं से भी एग्जामिनर क्वेश्चन पूछ सकता है। ओके, अच्छा सर, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी लाने का मकसद है FISCAL POLICY में? हाँ, मतलब इन्फ्लेशन हो तो वापस लाना, उसको क्या बोलते हैं? Reflation, sorry sorry disinflation. Deflation हो तो डिफ्लेशन को वापस लाना, उसको क्या बोलते हैं? रिफ्लेशन। वो मैंने आपको समझाया है, मतलब इकोनॉमिक स्टेबिलिटी लाना, कंट्रोल करना इन्फ्लेशन को और कंट्रोल करना डिफ्लेशन को, यही इकोनॉमिक स्टेबिलिटी है। यही तो हम देखेंगे ना, कंट्रोल करना डिफ्लेशन को, कंट्रोल करना इन्फ्लेशन को, कैसे करता है यही तो हम देखेंगे। अच्छा, दूसरा मकसद क्या होता है? इकोनॉमिक ग्रोथ लाना। इकोनॉमिक ग्रोथ लाना मतलब नेशनल इनकम बढ़ना चाहिए कंट्री में। जीडीपी, नेशनल इनकम मतलब यहाँ देखो, यहाँ पे लिखा नहीं है लेकिन आप इस जगह को यूज कर सकते हो, इस जगह को यूज कर सकते हो, खाली जगह नहीं रखना चाहिए। नेशनल इनकम मतलब जीडीपी बढ़ना, जीएनपी बढ़ना, एनडीपी बढ़ना, एनएनपी बढ़ना, पर कैपिटा इनकम बढ़ना, वो सारे हैं नेशनल इनकम, ठीक है ना। प्रोडक्शन कंट्री में बढ़ना, गुड्स एंड सर्विसेज बढ़ना, ये सारी चीज होता है इकोनॉमिक ग्रोथ होना, फास्ट इकोनॉमिक ग्रोथ होना। मकसद होता है कि इकोनॉमिक ग्रोथ फास्ट हो और इकोनॉमिक स्टेबिलिटी हो, प्राइसेस स्टेबल रहे, इन्फ्लेशन डिफ्लेशन कंट्रोल में रहे। ये गवर्नमेंट की इस पॉलिसी, FISCAL POLICY का मकसद होता है, ऑब्जेक्टिव होता है, एम होता है। अच्छा सर, ये जो, अ, बजट है उसमें रिसिप्ट और एक्सपेंडिचर में जो चेंजेस आते हैं उसके बारे में हम आपको थोड़ा सा बताएंगे, तभी आपको पता चलेगा कब होता है डेफिसिट बजट, कब होता है सरप्लस बजट। देख लीजिए, गवर्नमेंट के पास पैसा आता है रिसिप्ट्स, जाता है एक्सपेंडिचर, बहुत सिंपल है। एग्जाम्पल लीजिए आप कि पांच रुपए गवर्नमेंट के पास आते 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 हैं पांच रुपए, और दस रुपए गवर्नमेंट से जाते हैं, खर्चा होता है दस रुपए। देखो पांच रुपए गवर्नमेंट के पास आते हैं, दस रुपए गवर्नमेंट खर्च करता है एक्सपेंडिचर, तो एक्सपेंडिचर ज्यादा है, रिसिप्ट्स कम है, ठीक है ना। आप मुझे बताइए, खर्चा ज्यादा है, आप खुद ही खुद ही खुद को आप यहां पे ले लो, खुद को आप यहां पे ले लो, खुद को आप यहां पे ले लो। आपके पास पांच रुपए आते हैं लेकिन आप खर्च करते हो दस रुपए, तो आप नुकसान में होते कि फायदे में? सर मेरे जेब से पैसे चले जाएंगे, पांच रुपए आएंगे दस रुपए खर्च करूंगा मैं, मुझे तो कहीं से और पांच रुपए लाने हैं खर्च करने के लिए, मुझे नुकसान होगा पांच रुपए में, पांच रुपए वाला पांच रुपए मैं कमाऊंगा लेकिन खर्च करूंगा कितने? दस रुपए। सर मेरा नुकसान है, उसी को बोलते हैं डेफिसिट। याद रखना, जब एक्सपेंडिचर ज्यादा हो, रिसिप्ट्स कम हो, फिर होता है डेफिसिट। इसी को हम दूसरे तरीके से समझेंगे, सरप्लस क्या होता है। देखो अब अगर पैसा आया गवर्नमेंट के पास, या आप अपने आपकी एग्जांपल ले लो, पैसा आया दस रुपए, ज्यादा पैसा आया, रिसिप्ट ज्यादा आया, आपने ज्यादा कमाया और खर्चा कम, सिर्फ पांच रुपए खर्चा हुआ, तो आप फायदे में हो कि नुकसान में? सर मैंने दस रुपए कमाए और पांच रुपए खर्च किए, पांच रुपए मेरे बच गए, तो मैं सरप्लस में हूं। याद रखना, जब रिसिप्ट ज्यादा होते हैं दस रुपए और एक्सपेंडिचर कम होता है, ये, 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 ये साइन समझ आता है ना, इसको बोलते हैं ग्रेटर देन। जब रिसिप्ट ज्यादा है, एक्सपेंडिचर कम है, तब होता है गवर्नमेंट का बजट सरप्लस में, उसको बोलते हैं सरप्लस बजट। जब, जब, जब एक्सपेंडिचर ज्यादा होता है, खर्चा, और पैसे आते हैं कम, उसको बोलते हैं डेफिसिट बजट। इतना समझा ना, और यही चीजें आप नीचे भी समझोगे, टेंशन मत ले लो। अगर आपने समझा भी नहीं ना तब भी आपको समझ में आ जाएगा। ओके ओके सर, देखो बजट में डिटेल में हम बहुत सारी चीजें पढ़ेंगे, यहां पे नहीं पढ़ाएंगे हम आपको, नहीं तो आप ये इकोनॉमिक स्टेबिलिटी और इकोनॉमिक ग्रोथ मैंने बताया ना, इकोनॉमिक ग्रोथ आती है, इकोनॉमिक ग्रोथ देखो नेशनल इनकम बढ़ गया, इकोनॉमिक ग्रोथ आया, नेशनल इनकम कम आया, इकोनॉमिक ग्रोथ कम हुआ, ये हम देखेंगे नीचे। लेकिन अगर मैं आपको बजट पढ़ाऊंगा तो आप टॉपिक से बहुत दूर चले जाओगे। बजट में हमें अलग-अलग चीजें पढ़नी है, जैसे कि यहां पे मैंने ऐसे ऐसे क्यों लिखा, क्योंकि बजट में हमें पढ़ना है रिसेप्टर्स कहां कहां से होंगे। रिसेप्टर्स दो तरह के होते हैं, रेवेन्यू रिसेप्टर्स, कैपिटल रिसेप्टर्स, ठीक है। वो क्या होता है वो हम देखेंगे। एक होती है उनकी जुगाड़, जुगाड़ डेफिनेशन, जुगाड़ का मतलब आ, आसान डेफिनेशन, और लेकिन वो कंप्लीट इंफॉर्मेशन नहीं है। जुगाड़ डेफिनेशन क्या है कि रेवेन्यू रिसेप्टर्स होता है short term receipts, capital receipts होता है लॉन्ग टर्म रिसेप्ट्स। ये जुगाड़ डेफिनेशन है। असल डेफिनेशन क्या है बताएंगे हम आपको। लेकिन हाँ, आपको जो अगर ये समझ नहीं आ रहा जो मैं बता रहा हूं, जो मैंने एक, एक मिनट के अंदर बताया और जो मैं अभी बताऊंगा दस पंद्रह सेकंड, टेंशन मत लेना। आपको समझ नहीं आ रहा तो समझ ही नहीं आना चाहिए। मैं तो चाहता ही हूं आपको समझ मत, समझ ना आए, क्योंकि अगर आपको समझ में आया तो बजट में क्या पढ़ेंगे। इसलिए तीस सेकंड या एक मिनट में जो मैं बोलूं कोई बात नहीं, समझना चाहते हो तो समझ लो, नहीं समझना चाहते हो इस एक मिनट में कोई बात नहीं। देखो रिसेप्टर्स दो तरह के होते हैं, रेवेन्यू रिसेप्टर्स, कैपिटल रिसेप्टर्स, ठीक है। रेवेन्यू रिसेप्टर्स में होते हैं गवर्नमेंट के कहां कहां से पैसे आते हैं। एक्सपेंडिचर की भी दो, दो तरह का होता है, रेवेन्यू कैपिटल, कहां कहां गवर्नमेंट खर्च करता है। जैसे रिसेप्ट्स में होते हैं टैक्स से पैसे आते हैं गवर्नमेंट के पास, profit of public sector enterprises से गवर्नमेंट के पास पैसा आता है, गिफ्ट लेगा गवर्नमेंट, ग्रांट लेगा गवर्नमेंट, डोनेशन लेगा गवर्नमेंट, उसको पैसे आएंगे। फीस, फीस होते हैं ना, फीस जो लगाते हैं, फाइन जो लगाता है गवर्नमेंट, उससे पैसा आता है। इंटरेस्ट जो पैसा कमाता है गवर्नमेंट लोन पे, अगर लोन दिया है गवर्नमेंट ने, वो सारा रिसिप्ट्स में है। और भी बहुत सारी बातें हैं।
इतना ही नहीं, गवर्नमेंट, गवर्नमेंट अगर डिसइन्वेस्टमेंट करे, मतलब कि, कि मतलब कि एसेट्स को भेज, भेजे, पैसा आएगा गवर्नमेंट के पास, या बोरोइंग अगर गवर्नमेंट करे, पैसा आएगा गवर्नमेंट के पास। ये सारी चीजें। खर्चा सर, खर्चा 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 कहां पे गवर्नमेंट करता है? सब्सिडीज देता है गवर्नमेंट, डिफेंस पे खर्चा करता है, पेंशन देता है गवर्नमेंट, ग्रांट्स देता है स्टेट्स को, डोनेशन देता है, देता, यहां पे लेता था डोनेशन, ग्रांट लेता था, यहां पे ग्रांट देता है, डोनेशन देता है, ठीक है ना। डिजास्टर फंड पे यूज करता है, वेलफेयर स्कीम्स चलाता है, उस पे पैसे खर्च करता है, ठीक है ना। इंफ्रास्ट्रक्चर बनाता है, रोड बिल्डिंग, उस पे खर्च करता है पैसा, इंटरेस्ट पेमेंट, इंटरेस्ट पे करता है वापस, इंटरेस्ट यहां पे कमाता है, यहां पे इंटरेस्ट पे, यहां पे तो इंटरेस्ट कमाता था, लेकिन यहां पे इंटरेस्ट पे करता है। इतना ही नहीं, इन्वेस्टमेंट करता है, मतलब परचेज करता है एसेट्स, ठीक है, रिपे करता है लोन। आप टेंशन मत लीजिए, अगर आपको ये समझ में नहीं आया ना तो अच्छी बात है, क्योंकि बजट में तो यही हमें पढ़ना है, और भी कुछ बजट में पढ़ना है, जैसे कि फिस्कल डेफिसिट क्या होता है, रेवेन्यू डेफिसिट क्या होता है, effective revenue deficit, primary deficit, monetised deficit, budgetary deficit, gross primary deficit, और भी बहुत सारी चीजें, वो सारी बजट में पढ़नी है, यहां पे नहीं पढ़ना, ठीक है, ओके। क्योंकि आप किताब खोलोगे तो ये सारी चीजें देखोगे, फिर आप बोलोगे सर ने पढ़ाया नहीं, इसीलिए मैंने आपको आइडिया दिया, दिया भाई ये बजट का टॉपिक है, बजट का टॉपिक है। अच्छा, अब सर हमें बताइए, ये जो कंट्री में गवर्नमेंट लाना चाहता है स्टेबिलिटी और ग्रोथ, कैसे कैसे कैसे, वही हम समझेंगे। उसके लिए आपको टाइप समझना है। देखो गवर्नमेंट, एक बात हमेशा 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 के लिए दिमाग में रखना, याद रखना, ये बात आपको याद रखनी है हमेशा के लिए। देखना, अगर पैसा ज्यादा आता है, पैसा ज्यादा आता है लोगों के हाथ में, लोगों के हाथ में पैसा ज्यादा आता है तो फिर ज्यादा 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 सब कुछ होगा। ज्यादा डिमांड करेंगे, ज्यादा प्राइसेस होंगे, डिमांड करेंगे ज्यादा तो ज्यादा प्रोडक्शन भी होगा, ज्यादा प्रोडक्शन होगा मतलब ज्यादा डिमांड करेंगे लोग चीजों की तो ज्यादा प्रोडक्शन होगा ना चीजों का, ज्यादा प्रोडक्शन के लिए ज्यादा लोग चाहिए ना, तो ज्यादा एम्प्लॉयमेंट होगा, उनको जॉब मिलेंगे, ज्यादा एम्प्लॉयमेंट होगा तो ज्यादा नेशनल इनकम होगा। सारा कुछ है मनी पे, पैसों पे, पैसों पे। ये हमें, ये हमें ये देखना है यहाँ, ये जो मैंने आपको बताया। लेकिन एक दिमाग में एक कंसेप्ट रखना, पैसा लोगों के पास ज्यादा तो सब कुछ ज्यादा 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 ज्यादा, पैसा लोगों के पास कम तो सब कुछ कम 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 कम। ठीक है, ये बात समझी ना। अब हम देखेंगे, आप मुझे ये बात बताओ, अगर गवर्नमेंट ज्यादा पैसे ज्यादा रिसिप्ट, रिसिप्ट तो सॉरी सॉरी रिसिप्ट तो गवर्नमेंट लेता है लोगों से। अगर ये लोग हैं, लोग हैं, यहां से लोग हैं, यहां से लोग हैं, यहां से लोग हैं, गवर्नमेंट ज्यादा पैसे लेता है, रिसिप्ट्स मतलब ज्यादा पैसे लेता है, तो आप मुझे बताइए लोगों के हाथ में पैसा ज्यादा बचेगा कि कम? सर कम बचेगा। जब लोगों के हाथ में पैसा कम तो कम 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 सब कुछ होगा। अच्छा अच्छा अच्छा, अगर गवर्नमेंट ज्यादा खर्च करता है तो लोगों के ऊपर खर्च करेगा, लोगों को पैसा देगा, उनको सब्सिडीज देगा, उनको पेंशन देगा, उनको वेलफेयर स्कीम्स में देगा, उनको फंड देगा। लोगों के पास पैसा ज्यादा आएगा, ज्यादा अगर गवर्नमेंट खर्च करेगा तो। अगर लोगों के हाथ में ज्यादा आया पैसा तो ज्यादा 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 होगा। यही हमको समझना है। देखो।